हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पे। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है UP TGT PGT exam को लेकर। UP TGT PGT exam के साथ साथ टीजीटी पीजीटी की एग्जाम डेट के बारे में, साथ ही हम बात करेंगे एग्जाम डेट के साथ चार हज़ार एक सौ तिरसठ प्लस पच्चीस हज़ार टीजीटी पीजीटी की नई शिक्षक भर्ती के बारे में भी साथ ही साथ बात करने वाले हैं। पच्चीस हज़ार पदों पर अध्यक्ष के माध्यम से बड़ी अनाउंसमेंट के बारे में एक एक करके सारी अपडेट हम कवर करेंगे। कई बड़ी और नई अपडेट, इस नई वाली लाइन को थोड़ा सा कहीं ना कहीं अंडरलाइन कर दिया जाए क्योंकि यहाँ पे आप सभी को जो जानकारी दी जा रही है वो साथ ही साथ आप सभी को बड़ी और लेटेस्ट के साथ साथ नई और सटीक जानकारी है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel के माध्यम से मिलती रहे। सीधे शुरुआत करते हैं मुद्दे की टीजीटी पीजीटी एग्जाम के बारे में। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से टीजीटी पीजीटी और असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती को लेकर कई बड़ी और लेटेस्ट जानकारी जारी की गई है, जो आपको मैं इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूं, क्योंकि इस समय पर अभ्यर्थियों के मन में कई ऐसी कहीं ना कहीं समस्याएं जिनका निवारण सिर्फ और सिर्फ शिक्षा सेवा चयन आयोग के पास है, क्योंकि शिक्षा आयोग चाहता है कि टीजीटी पीजीटी और असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा को कराना, और ऐसे में उनके माध्यम से किसी भी नोटिस का आना आना अभ्यर्थियों के लिए और भी ज़्यादा समस्यात्मक बना हुआ है। लेकिन अब ऐसे में बहुत सारी जो चीज़ें वो स्पष्ट हो गई हैं और मैं आप सभी को जानकारी दे दूं कि टीजीटी पीजीटी और इस टीजीटी पीजीटी के साथ साथ पच्चीस हज़ार टीजीटी पीजीटी के बारे में आपने देखा होगा कि समय समय पर टीजीटी पीजीटी को लेकर ये जानकारी हमें मिलती रही है, चाहे वो विधानसभा के माध्यम से हो या माध्यमिक शिक्षा मंत्री गुलाब देवी के माध्यम से हो, उन्होंने इसके बारे में या समाचार पत्रों में भी आपने देखा हो तब भी पता होगा कि उत्तर प्रदेश के अंदर टीजीटी पीजीटी के चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों को अगर हटा दिया जाए तो इसके अलावा पच्चीस हज़ार से ज़्यादा टीजीटी यानी कि सहायक अध्यापक और पीजीटी यानी कि प्रवक्ता के जो पद हैं वो खाली पड़े हुए हैं। और इन पदों को लेकर विधानसभा में दी गई जानकारी के मुताबिक उनका ये भी कहना था कि हम इन पदों को विज्ञापित भी करेंगे। कहाँ से होगा? नई शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से होगा। जब टीजीटी पीजीटी का विज्ञापन चार हज़ार तिरसठ पदों पर आया तो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग के सामने अभ्यर्थी गए भी थे कि भाई इन पदों को इस भर्ती में जोड़ा जाए और रिक्त पदों से संबंधित जो भी डाटा है वो इसमें जोड़ करके भर्ती का विज्ञापन निकाल दो या परीक्षा करा लो। तो उस समय पर तो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग ने कहा कि नहीं, ये सारे काम अब शिक्षा सेवा चयन आयोग ही करेगा और अब आयोग बन गया है। तो इसको लेकर बहुत सारे अभ्यर्थियों का ये भी कहना था कि जब तेरह लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है और भर्ती चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर निकाली गई है, पदों की संख्या पच्चीस हज़ार से ज़्यादा खाली है, तो क्यों ना अध्यक्ष महोदय के माध्यम से इन पदों को भी जोड़ दिया जाए जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थियों को रोजगार मिल सके। अब पद जोड़े जाने की जब बात आती है तो दो बातें बहुत अच्छे तरीके से आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि पद जोड़े जाने का मतलब ये है कि जो नए छात्र हैं उनके लिए कहीं ना कहीं समस्या हो जाती है। तो यहाँ पर शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से बड़ी दिलचस्प जो बात है वो आप सभी के लिए देखने के लिए मिली है।
टीजीटी पीजीटी भर्ती को लेकर, चाहे आप पद जोड़े जाने की मांग कर रहे हों या परीक्षा को लेकर, नई शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से इस बात को पूरे तरीके से स्पष्ट किया गया कि जो टीजीटी पीजीटी के अंदर पच्चीस हज़ार से ज़्यादा पद खाली हैं, इसको लेकर उनके पास भी अलग अलग तरीके के ज्ञापन अभ्यर्थियों ने सौंपे हैं, चाहे वो विधानसभा के अंदर दिए गए बयान को ध्यान में रखकर कहा गया हो या इसके अलावा शिक्षा मंत्री के माध्यम से बयान या समाचार पत्रों में निकली जानकारी, इन तमाम चीज़ों को कंसीडर करते हुए उन्होंने इस बात को माना है कि टीजीटी पीजीटी के पच्चीस हज़ार से ज़्यादा जो पद हैं वो खाली तो पड़े हुए हैं, इस बात में किसी प्रकार का कोई संशय नहीं है। लेकिन पदों का खाली होना और पदों को जोड़ना दोनों अलग-अलग बातें हैं। पद खाली होने की जानकारी तो सरकार समय-समय पर देती रहती है, जैसे कि प्राथमिक में भी उन्होंने बताया है कि हमारे पास में पिचासी हज़ार के समथिंग टीचर्स के पद खाली हैं, लेकिन क्या उन पदों पर शिक्षक भर्ती निकाली जा रही है? तो उस पर सरकार कह देती है कि उन पदों पर हमने शिक्षा मित्र अनुदेशकों को रखकर यहाँ पे कहीं ना कहीं छात्र शिक्षक अनुपात को बराबर बना करके रखा हुआ है। तो इसी को लेकर उनका कहना है, नई शिक्षा सेवा चयन आयोग का पद जोड़े जाने की चीज़ को लेकर जो अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं उस पर शिक्षा सेवा चयन आयोग का सीधे तौर पर कहने की बयान है कि जो पच्चीस हज़ार से ज़्यादा टीजीटी पीजीटी के पद खाली है वो चाहते हैं कि इन पदों को इस भर्ती में जोड़ दिया जाए। उनका कहना यह है कि हमारा मोटिव है कि अगर पच्चीस हज़ार पद यहाँ पे अगर हैं और इन पदों के लिए अगर वो चाहें तो इन पदों को जोड़ने के लिए पूरे तरीके से तैयार हैं, लेकिन इसके लिए जो फाइनल डिसीजन होगा वो कहीं ना कहीं सरकार यानी कि शासन को लेना होगा। और दूसरी चीज़ जो होगी वो होगी अधियाचन का आना, क्योंकि नई शिक्षा सेवा चयन आयोग का स्पष्ट मत है कि अगर उनके पास पद आ भी जाते हैं तब भी वो नए अभ्यर्थियों को इसमें आवेदन करने का मौका भी दे देंगे, जिससे कि नए अभ्यर्थियों का विवाद भी खत्म हो जाएगा। लेकिन समस्या यहाँ पे ये रहती है कि ना तो कहीं ना कहीं शासन के माध्यम से ऐसा कोई प्रस्ताव उनको दिया गया है, क्योंकि पद जोड़े जाने का फैसला तो अंतिम शासन का है, उनके हाथ में तो है नहीं है। और शासन के हाथ में क्या है कि वो शिक्षा निदेशालय से वार्तालाप करें और निदेशालय की तरफ से रिक्त पदों का डाटा भेजा जाए, फिर वो अधियाचन भेजे और फिर अधियाचन भेजने के बाद शासन परमिशन दे दे तो वो इन पदों को जोड़ देंगे। यानी कि जो पद जोड़े जाने का मामला है वो शिक्षा सेवा चयन आयोग की तरफ से पूरे तरीके से स्पष्ट है कि हमारा काम भर्ती परीक्षाओं को कराना है और जो अधियाचन मिल रहे हैं उनको भरना है। अगर अधियाचन के माध्यम से इन पदों को लेकर शासन अनुमति दे दे तो वो तैयार हैं इन पदों को जोड़ने के लिए, लेकिन जब तक शासन अनुमति नहीं देता, शिक्षा निदेशालय अधियाचन नहीं देता, तो उससे पहले आयोग कुछ नहीं कर सकता है। पहला तो ये बात बिल्कुल सच है कि अध्यक्ष का तो मन पूरा है कि अगर उनके पास अधियाचन आए तो वो भर्तियों को लेकर काम करेंगे, लेकिन जब अधियाचन ही नहीं भेजेंगे, शासन आदेश ही नहीं देगा, तो फिर उनका कहना हम क्या ही कर सकते हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़ उनकी स्पष्ट है कि अगर चार हज़ार एक सौ।
पदों के साथ इन पदों को नहीं जोड़ा जाता है और इसकी परीक्षा के बाद में अधियाचन उनको मिलते हैं, तो उनका कहना है कि वो टीजीटी पीजीटी भर्ती होने के बाद में इसको लेकर फिर नया विज्ञापन अलग से जारी करेंगे। यानी कि दोनों तरफ से रास्ते खुले हुए हैं, लेकिन उसमें सबसे बड़ा फैसला अंतिम जो होगा वो अधियाचन का आना और शासन का होगा कि अगर एक बार वो कंफर्मेशन दे देते हैं तो यस, इसकी जो परीक्षा के बाद में या तो फिर नया विज्ञापन आ जाएगा, क्योंकि अगर परीक्षा को डिले भी नहीं कर सकते ना कि अधियाचन अभी आएंगे भी नहीं आएंगे, महीने दो महीने तीन महीने, और शासन परमिशन देगा नहीं देगा कोई गारंटी नहीं है। तो ये सीधे तरीके से डिपेंड करेगा शासन के ऊपर। अब ये तो एक बात हो जाती है। दूसरी जो चीज़ है आपके एग्ज़ाम को लेकर, उसके बारे में बहुत सारी कहीं ना कहीं भ्रांतियाँ हैं, लेकिन एक बार फिर से कंफर्मेशन पूछा गया कि टीजीटी पीजीटी को लेकर क्या अपडेट है, तो उन्होंने कहा कि आज भी टीजीटी पीजीटी परीक्षा से संबंधित जो कार्य है वो लगातार जारी हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर और टीजीटी पीजीटी दोनों परीक्षाओं को लेकर उनकी तरफ से जो कार्य है वो किया जा रहा है और बहुत जल्द कहीं ना कहीं इसको लेकर जो ऑफिशियल अनाउंसमेंट है वो आपको शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से की जाएगी, जिससे कि जो भी अभ्यर्थियों के मन में कह सकते हैं कि जो असमंजस की स्थिति बनी हुई है वो स्पष्ट हो सके और जल्दी इसको लेकर अनाउंसमेंट उनके माध्यम से की जाने वाली है। टीजीटी पीजीटी और असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा को लेकर शिक्षा सेवा चयन आयोग का स्पष्ट मत है कि वो परीक्षा कराने के लिए पूरे तरीके से तैयार हैं और जैसे ही सभी परीक्षा केंद्रों का डाटा मिलता है एग्जाम डेट की घोषणा भी हो जाएगी। सबसे सटीक सबसे पहले जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें। मैं आपसे मिलता हूं अगले वीडियो में। Till then take care, tata, bye bye, thank you, thank you for watching this video.